जय हिंद। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग gorakhpur विश्वविद्यालय से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ को देखेंगे और यह वीडियो उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है जो इस बार gorakhpur विश्वविद्यालय में admission ले चुके हैं या फिर admission लेना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इम्पोर्टेंट न्यूज़ बताने से पहले बीए का cut off बता देता हूँ कि बीए का आज का cut off क्या है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि बीए का जो है आज का जो admission होगा एस सी, एस टी और ओबीसी संवर्ग में चतुर्थ एवं प्रतीक्षा सूची से प्रवेश होगा। और प्रवेश जो है सह समन्वयक डॉक्टर मनीष पांडे ने बताया कि 21 अगस्त को बीए ऑनर्स में सुबह जो है 10 बजे से साढ़े बारह बजे तक पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी कैटेगरी चतुर्थ सूची से चौवन अंक तक पाने वाले तथा अनुसूचित जाति की चतुर्थ सूची से 50 अंक तक के अभ्यर्थियों का प्रवेश होगा। साथ ही साथ जो एफ टी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उन सभी अभ्यर्थियों को admission के लिए बुलाया गया है। तो बीए का जो है आज का यही cut off होने वाला है। अब बात करते हैं इम्पोर्टेंट न्यूज़ के बारे में, जो भी नए छात्र हैं उनके लिए क्या इम्पोर्टेंट अपडेट है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि अब जो है आप लोग माइनर को, माइनर सब्जेक्ट को वैकल्पिक नहीं बल्कि मेन सब्जेक्ट के रूप में जो है पढ़ेंगे। इसके पहले क्या होता था कि आपके ग्रेजुएशन में जब तीन साल का ग्रेजुएशन होता था तो बेसिकली जो है दो सब्जेक्ट आपके मेजर होते थे और एक सब्जेक्ट आपका माइनर होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब जो है चार साल का ग्रेजुएशन आपका हो गया है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन चार साल का ग्रेजुएशन अब आपका हो गया है। बेसिकली इन चारों साल में जो है आपको जो है मेजर और माइनर दोनों सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं। और साथ ही साथ जो आप लोगों, जो आप लोग जो है थर्ड ईयर में जो भी सब्जेक्ट छोड़ेंगे वही आपका जो है माइनर सब्जेक्ट कहलाएगा। आप लोग पूरी अपडेट यहाँ पे देख सकते हैं। दीनदयाल उपाध्याय gorakhpur विश्वविद्यालय में स्नातक विद्यार्थी अब माइनर को जो है वैकल्पिक नहीं बल्कि मुख्य विषय के रूप में पढ़ेंगे। और विश्वविद्यालय ने अपने नए चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम में विद्यार्थियों को राहत देने के लिए बदलाव किया है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि जो नया पाठ्यक्रम है इसी सत्र से लागू है और अभी तक विद्यार्थी हर सेमेस्टर में एक माइनर विषय पढ़ते थे, लेकिन यह उनके मुख्य विषय से अलग होता था। इसकी वजह से उन पर जो है एक विषय का अलग बोझ होता था। लेकिन अब जो है वह एक ही माइनर विषय को चार सेमेस्टर तक पढ़ेंगे। ठीक है, मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पर दिया गया है कि कोई विद्यार्थी जो है बीएससी में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स लेता है, ऐसे में वह जो है गणित को तीसरे साल में छोड़ता है तो वही उसका माइनर विषय होगा। यानी कि जो जो आप लोग तीन साल जो भी सब्जेक्ट पढ़ेंगे वह सभी माइनर मेजर जो है उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं रहेगा। जो आप लोग थर्ड ईयर में छोड़ेंगे वही आपका माइनर सब्जेक्ट हो जाएगा। पहले ऐसा नहीं था। बाकी दो उनके मेजर विषय होंगे। इस तरह उसको पहले सेमेस्टर में दो मेजर, एक माइनर और दो स्किल, साथ ही साथ एक और एबिलिटी जो है एनहांसमेंट कोर्स पढ़ने को होंगे। साथ ही साथ स्किल एनहांसमेंट कोर्स पहले तीन और एबिलिटी एनहांसमेंट कोर्स पहले चार सेमेस्टर तक जो है पढ़ना होगा। तो पहले जो तीन सेमेस्टर होंगे उसमें बेसिकली जो है आपको स्किल एनहांसमेंट कोर्स पढ़ना है और उसके बाद जो चार कोर्स होंगे उसमें जो है चार सेमेस्टर होंगे उसमें जो है एबिलिटी एनहांसमेंट जो है कोर्स पढ़ना होगा। तो पहले तीन सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ना है आप लोग देख सकते हैं और पहले चार सेमेस्टर में आपको क्या पढ़ना है आप लोग देख सकते हैं। साथ ही साथ इससे जो है उन पर परीक्षा का भी बोझ जो है कम होगा। यहाँ पर आप लोग एक, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और देख सकते हैं कि माइनर से भी कर सकेंगे आप लोग पीजी, यानी कि जो आपका माइनर सब्जेक्ट है अगर आप लोग उससे पीजी करना चाहते हैं तो पीजी भी उससे कर सकते हैं, ठीक है। नए पाठ्यक्रम में विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा विकल्प देने की कोशिश की गई है और माइनर विषय में विद्यार्थियों को पहले चार सेमेस्टर में ही पढ़ना होगा, लेकिन अगर वे चाहें तो आगे इससे जो है परास्नातक भी कर सकते हैं। यही नहीं, वे चाहें तो इसे मेजर में भी बदल सकते हैं। यानी कि मान लीजिए आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लिया और आपने मान लीजिए मैथ को माइनर ले लिया, तो माइनर का माइनर को आपको मेजर में बदलना है तो मेजर में भी आप लोग बदल सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ सेमेस्टर में जो है बोझ आपका घट गया है, उसके बारे में यहाँ पे क्या दिया गया है, जो चार वर्षीय पाठ्यक्रम है उसमें विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले इसकी कोशिश की गई है। और साथ ही साथ इस सत्र इस सत्र से बेसिक इंट्रोडक्शन वाले पेपर को हटा दिया गया है। पहले जो है आपका सात पेपर होता था, लेकिन अब जो है आपका पाँच ही पेपर होगा, यह मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। पहले स्नातक प्रथम वर्ष में बेसिक और मुख्य परीक्षा दोनों को मिलाकर सात परीक्षाएँ होती थी, लेकिन जो है इसके अलावा माइनर, वोकेशनल और को करिकुलर परीक्षाएँ होती थी, लेकिन अब जो है केवल पाँच विषयों की ही परीक्षाएँ देनी पड़ेंगी। तो इससे जो है आपका काफ़ी बोझ जो है हल्का हो जाएगा और आप लोग जो है अच्छे से एग्जाम की तैयारी करके एग्जाम दे पाएंगे, ठीक है। तो यह माइनर और मेजर के विषयों के लिए अपडेट था कि किस प्रकार से आपको माइनर और मेजर का विषय का चयन करना है, मतलब बेसिकली किस प्रकार से आपको पूरे सेमेस्टर पूरे ईयर में क्या-क्या पढ़ना है, पूरे ग्रेजुएशन में आपका क्या-क्या सब्जेक्ट होने वाला है, ठीक है। और माइनर को आप लोग मेजर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ माइनर से आप लोग पीजी भी कर सकते हैं और जो भी सब्जेक्ट आप लोग थर्ड ईयर में छोड़ेंगे वही आपका जो है माइनर सब्जेक्ट हो जाएगा। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट था आप सभी के लिए और आप सभी लोगों का जो चार साल का ग्रेजुएशन है वह इसी बार से जो है लागू होता है। तो आप सभी लोगों का जो ग्रेजुएशन है वह चार वर्ष का हो चुका है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं हमसे अगली वीडियो में। Thank you so much.